हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। आज हम लोग CLASS 10 की Political Science का पहला चैप्टर Power-Sharing का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं और जिसका नाम है Majoritarianism In Sri Lanka। दोस्तों ये टॉपिक इस लिहाज से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इस टॉपिक से 1 marker, 2 marker and 3 marker question बनते हैं। और जो पर्टिकुलर टॉपिक आज हम लोग करने वाले हैं Majoritarianism In Sri Lanka, सो सबसे पहले हम इस टॉपिक को देखेंगे कि मेजोरिटेरियनिज्म होता क्या है। दोस्तों मेजोरिटेरियनिज्म एक बिलीफ है जिसमें यह माना जाता है कि जो मेजोरिटी कम्युनिटी है, और श्रीलंका के केस में मेजोरिटी कम्युनिटी क्या है, कौन सी है? सिन्हाला स्पीकर्स, जो श्रीलंका की पॉपुलेशन का कितना है, 74%। So again coming back to majoritarianism का जो कॉन्सेप्ट है वो बोलता है कि जो मेजोरिटी कम्युनिटी होती है that should be able to rule the country the way it wants by disregarding the wishes and needs of the minority community. इस केस में माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन सी है? तमिल स्पीकर्स। तो आइए एक बार समझते हैं, और ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक से 1 मार्कर भी आ सकता है और 2 मार्कर भी आ सकता है। अगर 2 मार्कर आएगा तो क्या होगा? 2 मार्कर आएगा तो सीधा सा क्वेश्चन होगा, explain the term majoritarianism, right. 1 marker आएगा तो कैसा आएगा? इस साल का जो CBSE ने क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रिलीज किया है या इशू किया है उसमें 1 मार्कर क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि which of the following is not the characteristic of the majoritarianism. या दूसरा क्वेश्चन 1 मार्कर कैसे आ सकता है, which one of the following is not the, which of the following options doesn't describe the term majoritarianism, और which of the following describe the term majoritarianism। तो अगर हमें मेजोरिटेरियनिज्म में बेसिकली ना 3 कीवर्ड आते हैं, अगर मेजोरिटेरियनिज्म के जो 3 कीवर्ड्स हैं अगर हम लोग इसको अच्छे से ध्यान दे लो तो इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना काफी इजी हो जाता है। ये 3 कीवर्ड्स कौन कौन से हैं? सबसे पहले हम समझते हैं कि मेजोरिटेरियनिज्म क्या है, एक बिलीफ है। इस बिलीफ में यह माना जाता है कि जो मेजोरिटी कम्युनिटी है that should be able to rule the country whichever way it wants by disregarding the wishes and needs of the minority community. और इस केस में माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन सी है? तमिल स्पीकर्स। तो एक बार इसे करके देखते हैं। सो मेजोरिटेरियनिज्म क्या है? ये एक बिलीफ है और इस बिलीफ में क्या माना जाता है कि मेजोरिटी कम्युनिटी, मेजोरिटी कम्युनिटी कौन सी हो गई? सिन्हाला स्पीकर्स। क्यों? क्योंकि वो 74% है श्रीलंका की टोटल पॉपुलेशन का।
So majority community should be able to rule a country, rule a country means Sri Lanka, whichever way it wants by disregarding the wishes and needs of the minority, and minority is Tamil speakers and they are just 18% of the total population of the Sri Lanka, right? तो अगर ये तीनों कीवर्ड्स हम लोग याद रखें तो किसी भी तरीके का क्वेश्चन आए, चाहे डायरेक्ट क्वेश्चन आए मेजोरिटेरियनिज्म पे या वन मार्कर क्वेश्चन आए कि क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक होते हैं या कौन सी लाइन टर्म मेजोरिटेरियनिज्म को ठीक से डिस्क्राइब करती है, राइट, तो हम कर सकते हैं। ये थ्री कीवर्ड्स को हम अच्छे से ध्यान देंगे। नाउ सो मेजोरिटेरियनिज्म टॉपिक हमारा ये टर्म की मीनिंग जो है क्लियर हो गई। आई होप आप लोगों को क्लियर हुई। प्लीज़ आप कमेंट करके बताएं कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। दूसरा हम लोग अब हम देखने वाले हैं श्रीलंका का एक इंट्रो देखते हैं श्रीलंका का। Sri Lanka emerged as a independent country in 1948। Basically हम लोगों को आज़ादी 1947 में मिली और श्रीलंका को 1948 में, हम लोगों से एक साल बाद श्रीलंका को आज़ादी मिली, राइट। जैसे ही आज़ादी मिलती है श्रीलंका में अब डोमिनेशन का खेल शुरू हो गया। क्या हुआ आइए देखते हैं। The leaders of the Sinhala community, Sinhala community 74% total population का, sought to secure dominance over government by virtue of their majority. उनको पता था कि वो लोग श्रीलंका में मेजोरिटी में हैं और वो इस जो नंबर में वो लोग ज़्यादा थे इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस, जैसे ही श्रीलंका को आज़ादी मिली 1948 में, उन लोगों ने इसकी कोशिश शुरू कर दी। एक के बाद एक कानून बनाए, कॉन्स्टिट्यूशंस में मॉडिफिकेशंस किए और आइए देखते हैं क्या क्या उन लोगों ने किया। सबसे पहले क्या किया उन्होंने, इस पर क्वेश्चन बनता है, थ्री मार्कर क्वेश्चन आता है, what steps were taken by the Sri Lankan government to establish Sinhala supremacy. ये थ्री मार्क का क्वेश्चन आता है। आइए, और ये थ्री इंपॉर्टेंट बेसिकली जो जो थ्री मेजोरिटेरियनिज्म मेजर्स लिए गए थे ये काफी इंपॉर्टेंट हैं, इस पे क्वेश्चंस आता ही आता है। तो आइए देखते हैं कौन से थ्री मेजर्स हैं ये। So steps taken by the government to establish majoritarianism, majority establish majoritarianism means यहां पे मेजोरिटी में कौन है, सिन्हाला लोग। तो कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, what steps were taken by the democratically elected government in Sri Lanka to establish Sinhala supremacy. तो आइए देखते हैं, पहला स्टेप तो नहीं देखते हैं। As a result the democratically elected government adopted a series of majoritarianism majoritarian measures. तो एक क्वेश्चन इस पे भी बनता है, Which या which majoritarian measures were taken to establish Sinhala supremacy. तो मेजरली थ्री है, इसको हम लोग एक ट्रिक से भी लर्न कर सकते हैं। ये जो थ्री मेजोरिटेरियन, अ, मेजर्स हैं, लेकिन हम सबसे पहले लर्न, अ, देखते हैं कि ये थ्री मेजर्स हैं कौन से। तो पहला है हमारा nineteen, in 1956 an act was passed to recognise Sinhala as the only official language, thus disregarding Tamil. अब जो तमिल स्पीकर्स हैं उनको सिन्हाली समझ ही, समझ में ही नहीं आती, राइट। तो 74% लोगों को तो सिन्हाली समझ में आती है, लेकिन 18% लोगों को तो समझ में ही नहीं आती, राइट। एक तो ये प्रैक्टिकल इशू है। दूसरा, they were made to feel कि सी हम लोग संख्या में ज़्यादा हैं इसलिए हम अपनी लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना रहे हैं। तो they, they were made to feel bad about it. So हो गया Sinhala is the only official language. दूसरा मेजोरिटेरियन मेजर क्या था, आइए देखते हैं। दूसरा मेजर था the government followed preferential policies. इस प्रेफरेंशियल पॉलिसीज में क्या, इसका, इस प्रेफरेंशियल पॉलिसीज से क्या होना था, यूनिवर्सिटी में जो एडमिशंस होने थे या जो गवर्नमेंट जॉब्स होनी थी, इसमें प्रेफरेंस दी जाती थी सिन्हाला स्पीकर्स को, जो मेजोरिटी में थे, जो 74% थे श्रीलंका की टोटल पॉपुलेशन का, राइट। तीसरा इन्होंने क्या मेजर लिया, तीसरा मेजर लिया a new constitution stipulated, means stated clearly. New constitution में क्लियरली लिखा हुआ था कि the state shall protect and foster Buddhism. Again Tamil speakers को बुरा फील कराने की कोशिश की, राइट। यानी सिन्हाला, सिन्हाला स्पीकर्स मेजोरिटी में होने की वजह से सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया। उसके बाद government jobs and university positions में सिन्हाला स्पीकर्स को प्रेफरेंस दी जाती थी। तीसरा, प्रोटेक्ट एंड फॉस्टर करेंगे बुद्धिज्म को। इस, ये जो series of majoritarian, majoritarian measures थे, इनको हम एक ट्रिक से भी लर्न कर सकते हैं, और ये ट्रिक है, आप लोग रिलेट कर पाएंगे। इस ट्रिक को, ट्रिक को बोला जाता है P pole, P pole, P polar. तो अगर क्वेश्चन आता है what measures were taken to establish Sinhala majority और सिन्हाला सुप्रीमेसी इन श्रीलंका, तो आप पी पोलर याद रखिए। पी पोलर से सारा कंप्लीट आंसर आप निकाल सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। पी पोलर, फर्स्ट ये जो पीपी है, फर्स्ट पी का मतलब होता है प्रेफरेंशियल, और सेकंड पी का मतलब होता है पॉलिसी। प्रेफरेंशियल पॉलिसी किस चीज की? University positions and government jobs में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे preferential policies that favoured Sinhala applicants, Sinhala applicants for university positions and government jobs. समझते हैं what do we mean by university positions, यानी यूनिवर्सिटीज में, श्रीलंका में जो भी यूनिवर्सिटीज हैं उनमें एडमिशंस के लिए पहली प्रेफरेंस सिन्हाला एप्लीकेंट्स होंगे। ये जाहिर सी बात है जो तमिल स्पीकर्स हैं उनके साथ इनजस्टिस है। सो पीपी का मतलब हुआ प्रेफरेंशियल पोजीशंस, राइट, और I am so sorry, PP का मतलब हुआ प्रेफरेंशियल पॉलिसीज। प्रेफरेंशियल पॉलिसीज कहां कहां के लिए? प्रेफरेंशियल पॉलिसीज यूनिवर्सिटी पोजीशंस यानी यूनिवर्सिटीज में एडमिशंस के लिए एंड गवर्नमेंट जॉब्स में सिन्हालास को प्रेफरेंस दी जाती है। तो ये पीपी का एक्सप्लेनेशन हो गया, preferential policies, government jobs and university positions. दूसरा ओएल, ओएल का मतलब क्या होता है? ऑफिशियल लैंग्वेज। आप लोग जानते हैं कि ऑफिशियल लैंग्वेज किसको डिक्लेयर करा गया? सिन्हाला को। Sinhala was declared only official language in Sri Lanka. अब तीसरा है हमारा R, R means religion. Religion कौन सा था सिन्हालास का? बुद्धिज्म। उन्होंने क्या किया? बुद्धिज्म को क्या किया? प्रोटेक्ट एंड फॉस्टर। समझते हैं इसे, आर, आर मीन्स रिलीजन। इसको हम लोग ऐसे भी याद कर सकते हैं आरपीएफ। हमारे यहाँ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स होती है ना, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ये रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स नहीं है। आर मीन्स रिलीजन हो गया विच इज बुद्धिज्म, बुद्धिज्म हो गए। पी मतलब हो गया प्रोटेक्ट, एफ मतलब हो गया फॉस्टर। यानी श्रीलंका के गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया कि श्रीलंकन गवर्नमेंट जो कि डोमिनेटेड बाय सिन्हाला स्पीकर्स क्या करेगी, वो बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट करेगी और फॉस्टर यानी एनकरेज करेगी बुद्धिज्म की प्रैक्टिस को। आइए, सो ये हमारे थ्री, ये थ्री मेजोरिटेरियन, मेजोरिटेरियन मेजर्स थे जो श्रीलंकन गवर्नमेंट ने लिए थे to establish Sinhala supremacy, right, by disregarding the wishes and needs of, basically wishes and needs of Tamil speakers. आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है कि जब सिन्हाला स्पीकर्स जो कि मेजोरिटी में थे, ये एक के बाद ये जो तीन स्टेप्स लिए, तो इसका तमिल लोगों पे क्या असर पड़ा, जो तमिल स्पीकर्स थे उन पे इसका क्या असर पड़ा। तो हमारा ये जो दूसरा टॉपिक है ये है इफेक्ट्स ऑन तमिल पीपल। इस पे भी क्वेश्चन आता है, what were the effects of majoritarian measures taken by Sri Lankan government on Tamil people. Basically जो भी ये थ्री स्टेप्स ले, लिए गए थे, जो हम लोगों ने अभी पढ़ा पी पोलर, पी पोलर में जो हम लोगों ने पढ़ा प्रेफरेंशियल पॉलिसी थी, एंड हम लोगों ने ऑफिशियल लैंग्वेज का देखा, और हम लोगों ने आर्मीज रिलीजन बुद्धिज्म को जो प्रोटेक्ट एंड फॉस्टर करने का था, इन सब मेजर्स को जब अप्लाई किया गया श्रीलंका में तो सिन्हालीज तो बहुत खुश रहे होंगे डेफिनेटली, तमिल जो तमिल स्पीकर थे उन पे इसका क्या असर हुआ, आइए देखते हैं। तो पहला पॉइंट है ऑल दीज गवर्नमेंट मेजर्स, ये three measures P polar, right, all the all these government measures coming one after the other gradually increased the feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils. Sri Lankan Tamils को ऐसा लगने लगा कि जैसे ये देश उनका है ही नहीं, श्रीलंका अपनी ओन कंट्री में रह करके उन्हें बहुत ही अलग थलग फील हो रहा था, मतलब कोई एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस नहीं आ रही थी, क्योंकि उनकी लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं बनाया गया। मान लीजिए ऐसा किया जा सकता था, सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज उन्होंने बनाया तो तमिल को भी बनाया जा सकता है। जैसे आप अगर आ, इंडिया में देखें, इंडिया में जो अलग अलग स्टेट्स हैं, जैसे महाराष्ट्र में जो भी ऑफिशियल काम के लिए लैंग्वेज होती है मराठी भी है, इंग्लिश भी है। साउथ में आप चले जाइए तो इंग्लिश के साथ साथ तमिल भी है, आप तमिलनाडु में तमिल है। केरला में चले जाइए तो इंग्लिश के साथ साथ मलयालम भी है। कर्नाटका में चले जाइए तो इंग्लिश भी है ऑफिशियल लैंग्वेज, इंग्लिश के साथ ही साथ आपका लोकल लैंग्वेज जो होता है कन्नड़, वो भी होती है। तो इंडिया में इस तरीके से, बट श्रीलंका में ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा नहीं भाई ऑफिशियल लैंग्वेज तो हमारी होगी क्योंकि हम संख्या में ज़्यादा हैं, राइट। तो ऐसा चल नहीं पाता लॉन्ग टर्म में, राइट। तो ये जो ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया उन्होंने सिन्हाला को, राइट, इससे तमिल्स को बहुत खराब लगा। दोनों को बनाया जा सकता था। So all these government measures coming after the other gradually increase the feeling of alienation among Sri Lankan Tamils. पहला इफेक्ट ये हुआ जो मेजोरिटेरियन मेजोरिटेरियन मेजर्स लिए गए थे। दूसरा इफेक्ट क्या हुआ, they felt that none of the major political parties, यानी अभी तक जो भी मेजर पॉलिटिकल पार्टीज थी श्रीलंका में led by Sinhala leaders, they felt that none of the major political parties led by the Buddhist Sinhala leaders was sensitive to their language and culture. Language में सिन्हालीज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना, बना दिया, कल्चर में क्या है बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट एंड फॉस्टर करने की पॉलिसी ही बना दी गवर्नमेंट की। तो तमिल स्पीकर्स को लगा कि भाई जितनी भी एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल पार्टीज हैं और जो भी लीडर्स हैं, they are not sensitive to our language and culture. So दूसरा असर ये हुआ, दूसरा इफेक्ट ये हुआ। तीसरा इफेक्ट क्या हुआ, ये इफेक्ट किस चीज का इफेक्ट, जो मेजोरिटेरियन मेजर्स लिए गए थे श्रीलंका में आफ्टर इंडिपेंडेंस। थर्ड क्या हुआ, they felt that the constitution and government, constitution and government policies denied them equal political rights.
Discriminated against them in getting jobs and other opportunities, जो कि बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा पीपी में, हम लोगों ने क्या पढ़ा, प्रेफरेंशियल पॉलिसीज में हम लोगों ने यही तो पढ़ा कि government jobs and university admissions में, यूनिवर्सिटी एडमिशंस में किसको प्रेफरेंस दी जाती थी, सिन्हालीज को। तो तमिल्स को जो फील हुआ, बिल्कुल सही फील हुआ कि उनके साथ इनजस्टिस किया जा रहा है। एंड इग्नोर्ड देयर इंटरेस्ट, बिल्कुल सही बात है, तमिल्स के इंटरेस्ट को इग्नोर किया जा रहा था, न केवल उनकी लैंग्वेज और कल्चर को बल्कि उनके पॉलिटिकल राइट्स को भी और government jobs and university positions या यूनिवर्सिटीज में एडमिशंस के लिए भी। नाउ लास्ट, लास्ट इफेक्ट क्या हुआ? लास्ट इफेक्ट ये हुआ, relations between the Sinhala speakers and Tamil speakers या relations between Sinhala and Tamil communities got tense, got intense और स्ट्रेंड। सो बेसिकली हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने सबसे पहले ये पढ़ा कि मेजोरिटेरियनिज्म होता क्या है। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि कौन से थ्री मेजोरिटेरियन मेजर्स लिए गए, जिसको हम लोगों ने समझा पी पी पोलर के फॉर्म में हम लोगों ने समझा। उसके बाद ये जो थ्री मेजोरिटेरियन मेजर्स लिए गए थे उसका तमिल पीपल पे क्या इफेक्ट हुआ, ये हम लोगों ने पढ़ा। अब तमिल पीपल पे जो इफेक्ट हुआ तो चुपचाप तो बैठेंगे नहीं, वो भी कुछ ना कुछ एक्शन लेंगे। तो आइए देखते हैं कि ये जो थ्री मेजोरिटेरियन मेजर्स थे इनको जब अप्लाई किया गया श्रीलंका पे, तो जो तमिल स्पीकर्स थे उन्होंने इसके अगेंस्ट में या अपने आप को जस्टिस दिलाने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स इन्होंने लिए। भाई कोई लंबे समय तक कोई कम्युनिटी चुप तो बैठेगी नहीं ना, people will get united and stand against injustice meted out to them. तो जाहिर सी बात है जो ये श्रीलंकन तमिल थे उनके साथ इनजस्टिस तो हो ही रही थी। आइए देखते हैं कि उन लोगों ने क्या स्टेप्स लिए। Now steps taken by the Sri Lankan Tamils, जो कि श्रीलंका की पॉपुलेशन का 18% थे, राइट। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, the Sri Lankan Tamils launched parties. Parties मतलब वो बर्थडे पार्टी वाली नहीं, political party, so that they can get justice, right. So they launched parties and struggle for the recognition of Tamil as an official language. तो launched parties and struggles, launched parties and struggles में इस सीरीज में सबसे पहला क्या था, इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, it was LTTE। It was, आप लोग इंटरनेट पे जाकर सर्च करेंगे तो काफी इंटरेस्टिंग लगेगा आप लोगों को, इसके बारे में पढ़िएगा जरूर। LTTE, Liberation Tigers of Tamil Eelam, it was established, it was founded in 1976 और इसके मिलिट्री कमांडर थे प्रभाकरन, और ये इनकी पॉलिटिकल पार्टी का सिंबल है, आप लोग से देख सकते हैं, ठीक है। नाउ So the Sri Lankan Tamils launched parties and struggle for the recognition of Tamil as an official language. उसके बाद पहला यो, दूसरा फॉर रीजनल ऑटोनॉमी, उन्होंने बोला कि भाई जी हमें पूरे श्रीलंका में तो ठीक है आपको जैसे करना हो करो, लेकिन जिन एरियाज में तमिल मेजोरिटी में है, तमिल स्पीकर मेजोरिटी में, हमें वहां पे रीजनल ऑटोनॉमी दे दीजिए, वहां की कल्चर और लैंग्वेज हमारे जो प्राइवेट अफेयर्स हम उसे मैनेज कर लेंगे, राइट। दूसरी डिमांड इनकी, पहली डिमांड क्या थी? Recognition of Tamil as an official language हो जाए, दूसरा रीजनल ऑटोनॉमी हो जाए, and equality of opportunities in securing education and jobs. Education and jobs, जैसे हम लोगों ने देखा कि प्रेफरेंशियल पॉलिसीज में क्या होता था, government jobs and university positions, यानी यूनिवर्सिटीज में एडमिशन के लिए प्रेफरेंस दी जाती थी सिन्हालास को। तो तीनों इश्यूज यहाँ पे आ गए कि भाई वैसे तो जब ये बिखरे हुए थे, इनकी बात कोई मान नहीं रहा था, तो इन लोगों ने क्या एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, जैसे एलटीटीई बनाई, और इसी तरह की और भी ढेर सारी माइनर पॉलिटिकल पार्टीज थी इन लोगों ने बनाई, एंड दे गॉट यूनाइटेड, और ये तीनों इश्यूज को एड्रेस किया, लैंग्वेज की इश्यूज को भी एड्रेस किया, पॉलिटिकल राइट्स के भी इश्यूज को एड्रेस किया, और जो इनका गवर्नमेंट जॉब है, यूनिवर्सिटी पोजीशंस वाली इशू थी उसको भी एड्रेस किया। दूसरा देयर डिमांड, ये तो डिमांड तो इन्होंने कर दी पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्गेनाइजेशन वगैरह बना के, बट इसका जो गवर्नमेंट में लोग थे उन्होंने कैसे इसको देखा, but their demand for more autonomy to provinces populated by the Tamils was repeatedly denied. जो सिन्हालाज मेजोरिटी में थे उन्होंने इसको कंसीडर तक नहीं किया। जाहिर सी बात है आप क्या करेंगे, अपने एफर्ट्स को और बढ़ाएंगे। Let us see what happened. Then third point is, hmm, our third point is, by 1980s several political organizations were formed demanding an independent Tamil Eelam in northern and eastern part of Sri Lanka. अगर आप लोग यहां पे देखें, ये श्रीलंका का northern and eastern part of these are the areas जहां पे श्रीलंकन तमिल्स मेजोरिटी में थे। तो उन्होंने पहले तो केवल ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करी, रीजनल ऑटोनॉमी की बात करी और बोला कि भाई गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह में हमें भी, हमारे साथ भी जस्टिस किया जाए। बात नहीं मानी गई, लंबे समय तक बात नहीं बनाई गई। फिर क्या किया 1980 से इन्होंने क्या शुरू कर दिया कि भाई हम तो अब अपनी अलग कंट्री ही बनाएंगे। एक बार देखिए आप लोग, by 1980 several political organisations, several, पहले एक ही था एलटीटीई 1976 में, 1976 में एलटीटी था जो हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में पढ़ा। अब 1980 में सेवरल पॉलिटिकल पार्टीज और several political organisations were formed, और अब डिमांड और ज्यादा हो गया, अब रीजनल ऑटोनॉमी नहीं चाहिए भाई। अब उन्होंने कहा हमें अपनी एक अलग कंट्री लेकर के रहेंगे, राइट। अब क्या कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने वाला था।
और इन्होंने क्या बोला, demanding an independent Tamil Eelam state in northern and eastern parts, जो हाँ की ये लोग मेजोरिटी में थे श्रीलंकन तमिल्स, राइट। नाउ देखिए सिचुएशन कैसी है, Sri Lankan Tamils are trying to get justice but Sinhala speakers are not ready to give up their majority. Power sharing के लिए तैयार नहीं है सिन्हाला कम्युनिटी। आइए देखते हैं क्या हुआ। Result of the actions taken by the Sri Lankan Tamils. अब सिन्हाला कम्युनिटी Power-Sharing करने के लिए रेडी नहीं है और श्रीलंकन तमिल्स पहले तो केवल रीजनल ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं, अब कह रहे हैं हम अपनी कंट्री बनाएंगे। अब कॉन्फ्लिक्ट होने वाला है। आइए देखते हैं क्या हुआ, इसकी वजह से क्या हुआ, इस पे क्वेश्चन भी आ सकता है। आइए देखते हैं, पहले से पढ़ते हैं फिर समझते हैं क्या क्वेश्चन बनेगा। The, the distrust between the two communities, Sinhala and Tamil communities, turned into a widespread conflict. पहला रिजल्ट ये हुआ। दूसरा, it soon turned into a civil war. As a result, thousands of the people of the both the communities have been killed. तीसरा रिजल्ट क्या हुआ, many families were forced to leave the country as refugees and many more lost their livelihoods. Fourth, Sri Lanka's excellent record of economic development, education and health got disturbed, badly disturbed, because civil war हो गया तो वहां पे एजुकेशन और हेल्थ कहाँ होगा, and both the communities with both the communities were fighting and it turned into civil war, right? The civil war has caused a terrible setback to the social, cultural and economic life of the country. And this civil war ended in 2009 with the defeat of, जो हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में देखी थी, LTTE, जिसका, जिसके, जिसका कमांडर प्रभाकरन था। It got defeated badly. ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन था और श्रीलंका की तम, श्रीलंका श्रीलंका गवर्नमेंट की मिलिट्री ने इसको हरा दिया 2009 में, and they all were killed. इस तरीके से LTT का एंड हो गया और श्रीलंका में सिविल वॉर का एंड हो गया। Now coming back to the original thing, ये था कि इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा। सो बेसिकली इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है, what was the result of conflict between Sinhala community and Tamil community. इसकी वजह से दोनों ही कम्युनिटीज का, चाहे वो सिन्हाला कम्युनिटी रही हो चाहे वो तमिल कम्युनिटी रही, दोनों का दोनों कम्युनिटीज का loss of life and livelihood बहुत ज़्यादा हुआ and finally it ended in 2009। तो सबसे पहले समझते हैं ये सिविल वॉर क्या होता है। अब सिविल वॉर पे किस तरह का क्वेश्चन आ सकता है? सिविल वॉर पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, डिफाइन सिविल वॉर, जो कि बहुत कम आता है। जो CBSE ने two thousand two zero two four के बोर्ड का जो क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न इशू किया उसमें क्वेश्चन सिविल वॉर पे इस तरीके से आ सकता है कि which of the following describes the civil war properly और which of the following is not a characteristic of civil war, या ऐसे भी आ सकता है कि which of the following doesn't describe या which of the following is not the proper explanation of civil war. तो सिविल वॉर के लिए हम दो तीन कीवर्ड्स अगर हम अच्छे से ध्यान दें तो सिविल वॉर का डेफिनेशन क्लियर हो जाएगा। सिविल वॉर क्या होता है? सबसे पहले देखें, सिविल वॉर होता है एक वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट। सिविल वॉर एक वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट होता है between the opposing groups in a country, within a country. यहां पे अपोजिंग ग्रुप्स कौन कौन से हो गए? सिन्हाला कम्युनिटी हो गई और तमिल कम्युनिटी हो गई, तमिल स्पीकर्स और सिन्हाला स्पीकर्स, राइट। देखते हैं, तो violent conflict between opposing groups within a country and it becomes, ये this this violent conflict becomes so intense that it appears like a war. जैसे आजकल यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर चल रही है, मींस एक दूसरे को फिनिश कर देने में के लिए पूरी कुछ भी कर सकते हैं, they can go to any extreme to finish each other. तो हम लोगों ने क्या देखा, सिविल वॉर क्या होता है। सिविल वॉर के थ्री मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, अगर हम ध्यान दे पाएँ तो किसी भी तरह का क्वेश्चन आए हम इसे सॉल्व कर पाएंगे। पहला क्या है? पहला ये वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट होता है, मार काट होती है, खून खराबा होता है, वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट। दूसरा, between the opposing groups within a country, और तीसरा it becomes so intense that it appears like a war. आज का सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में करके, कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you so much.